Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम कंप्लीट अफ्रीका महाद्वीप को कवर करेंगे और इससे पहले हमने एशिया महाद्वीप देख लिया था, जिसका आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं मैप के माध्यम से। जिस तरह से UPPCS वगैरह में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वही क्वेश्चन मैंने इसमें रखे हैं और इसके लास्ट में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हुए हैं, उसको ज़रूर देख लीजिएगा। कुछ भी एक्स्ट्रा ना रह जाए इसलिए मैंने लास्ट में उसको कवर कर लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। UPPCS या RO/ARO का ग्रुप ज्वाइन करने के लिए जो नंबर दिया है इस पर व्हाट्सएप करके डिटेल्स ले सकते हैं, जिसमें आपको एक्सप्लेन टेस्ट सीरीज़ दी जाती है और जितने भी हैंड रिटन नोट्स हैं वो सब आपको उसमें प्रोवाइड हो जाएंगे। तो सबसे पहले अफ्रीका की अगर बात करें तो ये अफ्रीका जो है सेकंड लार्जेस्ट महाद्वीप है। इससे पहले हमने देखा था कि एशिया सबसे बड़ा था और ये सेकंड लार्जेस्ट है। एशिया जो था वो लगभग थर्टी परसेंट था विश्व के कंप्लीट भूभाग का, और अफ्रीका जो है ये ट्वेंटी पॉइंट टू परसेंट है, ट्वेंटी पॉइंट टू परसेंट है विश्व के भूभाग का। और यहाँ पे जो ये वाला मैप है इसमें दिया हुआ है कि किस तरह से हमने रीजन को डिवाइड किया है अलग-अलग कलर में, और ये सिर्फ पढ़ने की सहूलियत के लिए इसी तरह से हम लोग को भी पढ़ना है। सबसे ज़्यादा देश किस महाद्वीप में, तो इसी अफ्रीका महाद्वीप में सबसे ज़्यादा देश है, 54 कंट्रीज़ हैं इसमें। अब बात करें, ये एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिससे चार जो प्रमुख रेखाएं होती हैं। पहली तो हो गई इसमें विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा यानी फिर कर्क रेखा, मकर रेखा और ग्रीनविच रेखा। ग्रीनविच वही देशांतर जीरो डिग्री जो देशांतर रेखा होती है उसे ग्रीनविच रेखा कहते हैं, और विषुवत रेखा जो, जो जीरो डिग्री जो अक्षांश रेखा होती है उसे विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा कहते हैं। अब पूछा जाता है कि दोनों कहाँ पे मिलती हैं, तो यहाँ से ग्रीनविच रेखा जो लंदन से आती हुई यहाँ पे गिनी की खाड़ी, यहाँ पर जीरो डिग्री इक्वेटर और जीरो डिग्री जो अक्षांश है वो मिलता है, मतलब भूमध्य रेखा और देशांतर रेखा यहाँ पर मिलती है ग्रीनविच रेखा। ग्रीनविच को हम अलग से कवर कर लेंगे, कौन-कौन से देशों को कवर करती है, यूरोप के कंट्रीज़ को कवर करती है और अफ्रीका को, उसके बाद दक्षिणी ध्रुव में चली जाती है। तो यहीं पर दोनों मिलती हैं, इसको ग्रीनविच रेखा कहते हैं, इसको भूमध्य रेखा कहते हैं। गिनी की खाड़ी में दोनों मिलेंगी। और ये अफ्रीका जो है एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जो कि चारों गोलार्धों में स्थित है। अभी हमने देख लिया ये जीरो डिग्री इधर और ये जीरो डिग्री देशांतर, तो इधर भी फैला हुआ है, इधर भी, इधर भी, इधर भी, तो चारों यहाँ पे गोलार्धों में ये फैला हुआ है, एकमात्र ऐसा महाद्वीप है। अब थोड़ा आसपास की सीमाएं देख लेते हैं, उसके बाद फिर जो पार्ट वाइज सभी चीज़ें कवर करनी है उसको देखेंगे। तो ये अफ्रीका और यूरोप के बीच में क्या है, तो भूमध्य सागर हमने पहले ही देख लिया था, ये मेडिटेरेनियन सी है, भूमध्य सागर है उत्तर में इसके, और उसके बगल इधर यूरोप आ जाता है पूरा। फिर अफ्रीका और एशिया के बीच में क्या है, तो इधर लाल सागर है, रेड सी है, और इधर स्वेज नहर है जो कि एशिया को अफ्रीका से अलग करने का काम करते हैं दोनों। फिर दक्षिण पश्चिम भाग में अटलांटिक महासागर है, इधर अटलांटिक महासागर हो गया, इसको अंध महासागर भी कहा जाता है। और पूरब में क्या है, तो पूरब में है इंडियन ओशन यानी हिंद महासागर। तो चारों दिशाएं हो गई। ऊपर जो है उत्तर साइड में मध्य, भूमध्य सागर है, फिर इधर साइड में लाल सागर है, इधर है इंडियन ओशन, फिर इधर है साउथ अटलांटिक ओशन।
आगे बात करेंगे यहाँ पर पांच पार्ट में इसको किस तरह से डिवाइड किया गया है। देखिए तो ये वाला पी वन हो गया पहला वाला पार्ट, इसको हम पढ़ने के लिए सिर्फ डिवाइड कर रहे हैं पी वन। उसके बाद फिर ये वाला पार्ट जो हो गया इधर का, जिसको हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है, इसको कहते हैं पी, यहाँ पे हम बांट लेते हैं पी टू में इसको, और उसके बाद पार्ट थ्री इधर हो गया, पार्ट फोर ये है और पार्ट फाइव, पांच पार्ट में इसको डिवाइड करेंगे। और पहला पार्ट यहाँ से चलिए शुरू करते हैं। अब इसको पश्चिम से पूर्व पढ़ना जिस तरह से पूछा जा सकता है एग्जाम में, पश्चिम से पूर्व पहले पार्ट को देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर वेस्टर्न सहारा आएगा, जिसकी राजधानी है लायूने। सबकी राजधानी यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है, पहले वाले पार्ट की देख लीजिए, जो जो इंपॉर्टेंट है मैंने हाईलाइट कर दिया है। वेस्टर्न सहारा की राजधानी है लायूने, और वेस्टर्न सहारा है कहाँ, तो यहाँ मैप में देखते हैं ये वाला पार्ट है वेस्टर्न सहारा, इधर वाला पार्ट जो है ये वेस्टर्न सहारा हो गया, और इसके बगल में ही है मोरक्को, ये वाला पार्ट हो गया मोरक्को, वेस्टर्न सहारा और मोरक्को। अब यहाँ पे ये देख लेते हैं कि मोरक्को जो है किस, यहाँ पे एक जलसंधि आती है, तो किस जलसंधि से ये यूरोप से अलग होता है। यहाँ पर भूमध्य सागर में एक जलसंधि है जिसका नाम है जिब्राल्टर जलसंधि। जिब्राल्टर जलसंधि जो है ये स्पेन को, यूरोप के स्पेन को अफ्रीका के मोरक्को से अलग करने का काम करती है, जिब्राल्टर जलसंधि। आगे यहाँ पर बात करेंगे, नेक्स्ट है यहाँ पे मोरक्को की राजधानी क्या है, तो मोरक्को की राजधानी है रबात। वेस्टर्न सहारा की राजधानी थी लायूने और मोरक्को की राजधानी है रबात। फिर अगला जो देश आता है वो है अल्जीरिया, जो कि अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है, और इसकी राजधानी क्या है, तो राजधानी है अल्जीयर्स, राजधानी इसकी है अल्जीयर्स। मैप में कहा है अल्जीरिया, तो ये वाला पार्ट है अल्जीरिया, सबसे बड़ा है ये, अफ्रीका का सबसे बड़ा देश अल्जीरिया। और उसके बाद आता है अल्जीरिया की राजधानी हो गई अल्जीयर्स। फिर आता है ट्यूनीशिया, यहाँ पर छोटा सा कंट्री है ट्यूनीशिया, ये हो गया ट्यूनीशिया मैप में देखिए, और ट्यूनीशिया की राजधानी है ट्यूनिस। अल्जीरिया और लीबिया के बीच में स्थित है ये, पूछा जा सकता है क्योंकि ये छोटा सा कंट्री है, भूमध्य सागर से सीमा साझा करता है, और ये जो है अल्जीरिया और लीबिया के बीच में स्थित है। फिर आता है यहाँ पर लीबिया, लीबिया की राजधानी त्रिपोली, ये राजधानी इंपॉर्टेंट है, ये जो अल्जीरिया लीबिया बड़े वाले जो कंट्रीज़ हैं इसकी राजधानी इंपॉर्टेंट है। लीबिया की राजधानी यहाँ हो गई त्रिपोली। फिर आता है मिस्र यानी इजिप्ट, इजिप्ट की राजधानी है काहिरा, और इसका एक प्रायद्वीप है जिसका नाम है सिनाई प्रायद्वीप। सिनाई प्रायद्वीप जो है सुएज नहर जो स्थित है, सुएज नहर के इस साइड है, दूसरे साइड है, पूरब साइड। तो सिनाई प्रायद्वीप पूछा जाता है मिस्र का कौन सा हिस्सा जो है हमारे एशिया की तरफ आ जाता है, तो वो है सिनाई प्रायद्वीप जो कि मिस्र का हिस्सा है और सुएज नहर के पूर्व में स्थित है। फिर अगला जो यहाँ पे आता है कंट्री वो है नॉर्थ, नॉर्थ सूडान। नॉर्थ सूडान ये वाला है, पहले ही पार्ट में है अभी हम, ये पूरा रेखा मैंने बना दी है, पहले पार्ट की रेखा है ये। और इसमें जो यहाँ पे नॉर्थ सूडान आता है इसकी राजधानी है खार्तूम। खार्तूम जो है ये ब्लू नाइल और वाइट नाइल जो है उनके मिलने का स्थान है। खार्तूम में ब्लू नाइल और वाइट नाइल आकर मिलती हैं और उसके बाद नील नदी बन जाती है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे साउथ सूडान की, जिसकी राजधानी है जूबा। यहाँ पे सूडान की राजधानी इंपॉर्टेंट है, नॉर्थ सूडान की है खार्तूम, साउथ सूडान की है जूबा। ये हो गया साउथ सूडान।
फिर से एक बार देख लेते हैं ये वाला पार्ट। सबसे पहले हमने शुरू किया था वेस्टर्न सहारा से, ये हो गया वेस्टर्न सहारा, इधर हो गया मोरक्को, फिर अल्जीरिया हो गया, इधर छोटा सा है ट्यूनिशिया, फिर लीबिया, इजिप्ट, सूडान, ये उत्तरी सूडान हो गया, ये दक्षिणी सूडान। उत्तरी सूडान को केवल सूडान कहा जाता है और दक्षिणी सूडान को साउथ सूडान कहते हैं। तो ये हो गया पार्ट वन। अगला चलते हैं पार्ट टू पे। पहले जो मैप है वो क्लियर हो जाता है तो बाकी चीज़ें आसान हो जाती हैं, जैसे झीलें, नदियाँ और जो भी चीज़ें हैं, पहाड़ वगैरह, वो सब बाद में देख लेंगे। और कहाँ से कर्क रेखा, मकर रेखा भी जाती है, ये भी लास्ट में मैप के द्वारा हम पढ़ लेंगे। पार्ट टू में देखिए, पार्ट टू ये वाला वाला पार्ट है जो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया, ये वाला पार्ट, ये है पार्ट टू। और इसमें जो पहला कंट्री हम देखेंगे ये इसी में आ जाएगा हॉर्न ऑफ अफ्रीका। पहला जो इसमें कंट्री है वो है एरिट्रिया। पहला कंट्री है एरिट्रिया। इसकी राजधानी इंपॉर्टेंट है, एरिट्रिया की राजधानी अस्मारा। एरिट्रिया की राजधानी क्या है तो अस्मारा है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, अगला जो यहाँ पे कंट्री है वो है जिबूती। ये हो गया छोटा सा एरिट्रिया और यहाँ पर है एकदम छोटा सा ये वाला पार्ट है जिबूती। जिबूती की राजधानी जिबूती है, ये भी दोनों यहाँ पे हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आएंगे। फिर आता है सोमालिया। अभी हम केवल वही कंट्री देख रहे हैं जो यहाँ पे समुद्र से सीमा साझा कर रहे हैं। तो पहला तो हो गया एरिट्रिया, फिर हो गया जिबूती, फिर आता है यहाँ पर सोमालिया। सोमालिया की राजधानी है मोगादिशु। सोमालिया की राजधानी क्या है? मोगादिशु। फिर आता है यहाँ पर केन्या। केन्या की राजधानी क्या है? नैरोबी। केन्या की राजधानी क्या है? ये है केन्या। और केन्या की राजधानी क्या है? नैरोबी। इंडियन ओशन से यहाँ पर सीमा साझा कर रहा है केन्या। और अभी हमने देखा था यहाँ पर एरिट्रिया जो था, एरिट्रिया किससे साझा कर रहा था? लाल सागर से। जिबूती भी लाल सागर से, सोमालिया लाल सागर से भी और इंडियन ओशन से भी। फिर आता है इथोपिया। इथोपिया बीच में है, लैंड लॉक्ड कंट्री है इथोपिया। हॉर्न ऑफ अफ्रीका का कौन सा ऐसा कंट्री है जो लैंड लॉक्ड है? तो इथोपिया है। इसकी राजधानी क्या है? तो अदीस अबाबा है। फिर आता है तंजानिया, जो कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में नहीं आता है। तंजानिया जो है इसकी राजधानी क्या है? डोडोमा। ये हो गया तंजानिया, ये हो गया तंजानिया, इसकी राजधानी क्या है? डोडोमा। और पूरे अफ्रीका की जो सबसे ऊंची चोटी है जिसका नाम है किलीमंजारो, वो इसी तंजानिया में स्थित है। अभी आगे हम देखेंगे। और यहाँ पे कुछ चीज़ें और जो मैंने ये कंट्रीज़ बताई, इसमें हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन कौन सा आता है? तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में एरिट्रिया आता है, जिबूती आता है, सोमालिया आता है, केन्या आता है और इथोपिया आता है। कहीं कहीं पे इनमें से एक आध कंट्री को नहीं दिया रहता है, कभी कभी दिया रहता है कि सिर्फ एरिट्रिया, जिबूती और सोमालिया, बाकी कंट्रीज़ को नहीं लिखा रहता है। और कभी कभी केन्या को छोड़ दिया जाता है। तो इस तरह की चीज़ें जो है अलग अलग दिखती हैं, लेकिन हॉर्न ऑफ अफ्रीका पूरा ये हॉर्न जैसे निकला है ना सींग, ये पूरा जो है हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आ जाता है। Eritrea, Djibouti, Somalia, Kenya, Ethiopia और तंजा तंजानिया इसमें नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैंने हॉर्न ऑफ अफ्रीका का यहाँ तक लिख दिया है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, अगला जो पार्ट है तीसरा, वो है पश्चिम से पूर्व देखेंगे बड़े बड़े कंट्रीज। पहले ये जो पार्ट है ये वाला है तीसरा वाला पार्ट।
इसमें जो है पश्चिम से पूर्व पहले बड़े देश, ये वाला पश्चिम में मैरितोनिया, ये कंट्री हो गई मैरितोनिया, जिसकी राजधानी है नो ऑक चॉट, इसे राजधानी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो उसके बाद आता है माली, ये हो गया माली, अगला वाला सेकंड माली हो गया, जिसकी राजधानी, इसकी राजधानी इंपॉर्टेंट है बमाको। यहाँ पे माली और नाइजर दोनों लैंड लॉक्ड हैं, याद रखिएगा। माली जो है इसकी राजधानी बमाको और नाइजर की राजधानी है ने, नेक्स्ट वाला तीसरा वाला नाइजर की राजधानी है निमाई। माली की राजधानी बमाको, नाइजर की राजधानी निमाई, और ये दोनों जो है लैंड लॉक्ड कंट्रीज़ हैं। अब तो ये ऊपर वाला हो गया तीसरे पार्ट में, अब नीचे वाला पार्ट देख लेते हैं, पुनः नीचे वाले पश्चिम से पूर्व, फिर यहाँ से यहाँ तक चलते हैं। ये छोटे छोटे जो कंट्री हैं इनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि कभी भी इससे पूछे जा सकते हैं। ये जो इसको अरेंज करने को आ जाता है कि आ सकता है कि पश्चिम से पूर्व या पूर्व से पश्चिम, क्योंकि छोटे कंट्रीज़ को इस तरह से ज़्यादा पूछ लेते हैं। आगे यहाँ पे देखते हैं कौन कौन सा है इसमें छोटे वाले में पश्चिम से पूर्व। पहला आता है सेनेगल, यहाँ पे सेनेगल आएगा सबसे पहले, मैप में देखते हैं, ये आ गया सेनेगल। सेनेगल की राजधानी क्या है तो डकार, सेनेगल की राजधानी क्या है डकार। फिर आता है गैम्बिया, फिर यहाँ पे छोटा सा कंट्री आएगा गैम्बिया। गैम्बिया की राजधानी क्या है तो गैम्बिया की राजधानी है बांगुल, बांजुल। गैम्बिया की यहाँ पे कैपिटल क्या है बांजुल, ये लिखी हुई है बांजुल। फिर आता है गिनी बिसाऊ, गिनी बिसाऊ कहाँ पर है तो गिनी बिसाऊ ये है छोटा सा गिनी बिसाऊ। गिनी बिसाऊ की कैपिटल क्या है बिसाऊ, गिनी बिसाऊ की कैपिटल है बिसाऊ। फिर आता है गिनी, पहले गिनी बिसाऊ आएगा फिर गिनी आएगा, और गिनी की कैपिटल क्या है कोनाक्री, कोनाक्री है गिनी की कैपिटल। यहाँ पे कोनाक्री जो है ये गिनी की कैपिटल है। अगला जो यहाँ पे कंट्री आएगा सियरा लियोन, नेक्स्ट यहाँ पे जो आएगा सियरा लियोन, ये है सियरा लियोन जिसकी राजधानी है फ्री टाउन। और सियरा लियोन की राजधानी बहुत एग्जाम में पूछी जाती है, मैचिंग में वगैरह, और या फिर गलत दे दिया रहता है निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, इस तरह से। फिर आती है लाइबेरिया कंट्री, लाइबेरिया की राजधानी है मोनरोवी, लाइबेरिया की राजधानी मोनरोवी है। फिर आता है यहाँ पर आइवरी कोस्ट, ये आइवरी कोस्ट वाला है जिसे लिखते हैं कोट द आइवरी ऐसे लिखा जाता है। लाइबेरिया के बगल में आता है और इसकी राजधानी क्या है तो राजधानी यमोत सोक्रो, इसकी राजधानी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, यमोत सोक्रो जो भी राजधानी है इसका नाम जो है ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे अगला जो कंट्री है वो है घाना। अगला जो कंट्री है वो है घाना, ये है घाना, और घाना की कैपिटल क्या है तो घाना की कैपिटल है अकरा, ये इंपॉर्टेंट है कैपिटल, घाना की कैपिटल क्या है अकरा। फिर आता है टोगो जिसकी राजधानी है लोम, टोगो आता है, टोगो की राजधानी है लोम। फिर आता है बेनिन, बेनिन की राजधानी है पोर्टो नोवो, बेनिन की राजधानी है पोर्टो नोवो। फिर आता है नाइजीरिया, नाइजीरिया की राजधानी क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, नाइजीरिया की राजधानी है अबू।
फिर से एक बार देख लेते हैं, नाइजीरिया जो भी हमने देखा था ये सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है, अफ्रीका का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश जो है वो है नाइजीरिया। आगे यहाँ पे बात करेंगे, फिर से देख लीजिए यहाँ पे सेनेगल आता है, सेनेगल के बाद क्या आएगा, द गैम्बिया आता है, गैम्बिया कंट्री आता है, फिर यहाँ पर गिनी बिसाऊ आता है, फिर गिनी आता है, फिर सियरा लियोन आएगा, फिर लाइबेरिया, फिर को, कोस्टारिका, कोस्टारिका नहीं आइवरी कोस्ट, ये आइवरी कोस्ट कंट्री है, कोस्टारिका यहाँ नहीं है, अभी आगे किसी और महाद्वीप में अभी हम देखेंगे। घाना की बात करें तो ये है घाना, उसके बाद टोगो है, फिर बेनिन है, फिर आता है नाइजीरिया। अब इन सबके बीच में, नीचे वालों के बीच में ये सभी कोस्ट लाइन पे हैं, सभी कोस्ट लाइन पे हैं जो कि साउथ अटलांटिक से सीमा साझा कर रहे हैं। और इसमें जो एक फंसा हुआ कंट्री है वो है बुर्किना फासो। बुर्किना फासो इन सबके बीच में फंस गया है, तो ये जो है लैंड लॉक्ड कंट्री है। तो कौन कौन सा इस पार्ट में लैंड लॉक्ड हो गया, एक माली हो गया, एक नाइजर हो गया, एक बुर्किना फासो हो गया। आगे देख फिर से यहाँ पर सेनेगल की राजधानी बका यहाँ पर डकार है। इसके अलावा गैम्बिया की राजधानी है बांजुल, गैम्बिया की राजधानी बांजुल है। गिनी बिसाऊ की बिसाऊ का, गिनी की कोनाक्री है। सियरा लियोन की फ्री टाउन है, इंपॉर्टेंट है। लाइबेरिया की मोनरोबिया है, कोस्ट कोस्ट द आइवरी या फिर आइवरी कोस्ट की क्या है, यामोसोक्रो। फिर घाना की अकरा है, इंपॉर्टेंट है घाना की अकरा। टोगो की लोम है, बेनिन की पोर्टोनोवो है, बेनिन की पोर्टोनोवो है। नाइजीरिया की अबूजा है, बुर्किना फासो की ओगाडोगू है। ओगाडोगू किसकी राजधानी है, बुर्किना फासो की, और ये इन सब के बीच में फंसा हुआ है, मतलब अभी अभी हमने जो देखा फंसा हुआ कंट्री है, और ये इन सब के बीच में फंसा हुआ है बुर्किना फासो। नेक्स्ट यहाँ पे अगला जो है, अगला पार्ट जो है वो है चौथा पार्ट, फोर्थ, और ये जो है मैंने दिखा दिया इसे रेड कलर से। तो इसमें सबसे पहले कोस्ट लाइन वाले देख लेते हैं। कोस्ट लाइन वाले जो जो है उत्तर से दक्षिण, यहाँ पे जो कोस्ट लाइन से सीमा साझा कर रहे हैं, पहला आएगा कैमरून, पहला आता है कैमरून जिसकी राजधानी याओंदे। अगर बात की जाए अफ्रीका में सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ पर होती है तो यही यही कैमरून में होती है सर्वाधिक वर्षा, ये है कैमरून। आगे यहाँ पे देख लेते हैं, फिर से यहाँ पे मैप के माध्यम से ही पूरा देख लेंगे। यहाँ हो गया ये कैमरून हो गया, फिर आता है यहाँ पर ये वाला जो है, ये वाला ये वाला कंट्री कौन सा है, तो ये है इक्वेटोरियल गिनी, इक्वेटोरियल गिनी। और यहीं पर जो है जो अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा मिलती है आपस में आके। फिर आता है इधर गैबोन, ये है गैबोन। फिर आता है यहाँ पर Republic of Congo, Republic of Congo और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जो है ये भी सीमा साझा कर रहा है समुद्र से, तो ये भी यहाँ पे समुद्र से सीझा, सा, सीमा साझा करने वाला ही देश है। कैमरून हो गया, फिर से देख लेते हैं यहाँ पर कैमरून हो गया जिसकी राजधानी याउंदे, जहाँ पर सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। फिर इक्वेटोरियल गिनी जिसकी राजधानी है मलाबो, गैबोन जिसकी राजधानी है लिब्रेविले, फिर रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जिसकी राजधानी ब्राज़ाविले, ये इंपॉर्टेंट है ये वाली राजधानी ब्राज़ाविले। फिर आगे है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जिसकी राजधानी किंशासा। तो यहाँ पर दोनों यहाँ पे कॉन्गो वाली राजधानियाँ इंपॉर्टेंट है। रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की राजधानी ब्राज़ाविले और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की राजधानी किंशासा। अब ये तो हो गए फोर्थ पार्ट में जो कि कोस्ट लाइन से सीमा साझा कर रहे थे। अब यहाँ पे चार देश ऐसे हैं जो स्थल रुद्ध हैं। इसी वाले पार्ट में चार देश ऐसे हैं जो कि स्थल रुद्ध हैं। कौन कौन से? पहले तो हो गए ये चाड, पहला हो गया चाड, दूसरा यहाँ पर हो गया Central African Republic, Central African Republic. Central African Republic के बाद में कौन सा है यहाँ पर, यहाँ पे दो छोटे छोटे कंट्री हैं, कौन कौन से हैं? पहला तो हो गया युगांडा, पहला तो हो गया युगांडा, उसके बाद यहाँ पर बुरुंडी, बुरुंडी और रवांडा भी आ जाता है इसी में। इसी में छोटे छोटे दो हैं, युगांडा हो गया, बुरुंडी हो गया और रवांडा हो गया। तो यहाँ फिर से देख लीजिए, चाड, चाड की जिसकी राजधानी है नजामेना, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। युगांडा की राजधानी कंपाला इंपॉर्टेंट है, रवांडा की किगाली है, फिर बुरुंडी की गितेगा है। पहले रवांडा आएगा फिर बुरुंडी आएगा, याद रखिएगा। ऊपर पहले उत्तर में है रवांडा, फिर है बुरुंडी। तो ये दोनों की राजधानी अभी इंपॉर्टेंट है, गितेगा इसकी राजधानी है बुरुंडी की। नेक्स्ट बात करें, अगला जो इसका पार्ट है, अगला पार्ट है इसका फिफ्थ, और ये जो है सबसे साउथ वाला पार्ट है फिफ्थ पार्ट। इसमें देखते हैं कोस्ट लाइन से सीमा साझा करने वाले देश कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे अंगोला आएगा, अंगोला की राजधानी है लुआंडा। फिर आता है नामीबिया, नामीबिया है ये जिसकी राजधानी है विंडहॉक, इसकी राजधानी है इंपॉर्टेंट है, अंगोला की लुआंडा, नामीबिया की विंडहॉक। फिर आएगा साउथ अफ्रीका, सबसे नीचे वाला साउथ वाला, साउथ अफ्रीका जिसकी तीन तीन राजधानियाँ हैं, कौन कौन सी? तो यहाँ पर प्रिटोरिया है जो कि कार्यपालिक, कार्यपालिका है जहाँ पर। फिर आती है ब्लोमफोंटेन जिसकी जो कि न्यायिक राजधानी है, केप टाउन, केप टाउन जो कि विधायी राजधानी है। तो प्रिटोरिया, ब्लोमफोंटेन और केप टाउन तीनों साउथ अफ्रीका की राजधानियाँ हैं। फिर आता है यहाँ पर मोजाम्बिक देश, ये वाला हो गया मोजाम्बिक जिसकी राजधानी है मापुतो। अब इसी में लैंड लॉक्ड कंट्रीज देख लेते हैं कौन कौन सी है। तो लैंड लॉक्ड यहाँ पर जाम्बिया है, जाम्बिया है, जाम्बिया कहाँ पर है? ये वाला जाम्बिया है, जाम्बिया की राजधानी लुसाका है, राजधानी इसकी इंपॉर्टेंट है। फिर जिम्बाब्वे है, जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे, सबसे ज़्यादा साक्षरता जिम्बाब्वे में है अफ्रीका की बात करें तो। यह आ गया जिम्बाब्वे जिसकी राजधानी हो गई हरारे। फिर आता है मलावी, मलावी, मलावी कंट्री यहीं पे छोटा सा है मलावी, मलावी की राजधानी, राजधानी है लिलोंगवे। फिर आता है बोत्सवाना बीच में सबसे, और बोत्सवाना जो है इसकी राजधानी है गैब्रोन। लेसोथो और यहाँ पे एस्वातिनी दोनों साउथ अफ्रीका के बीच में आते हैं, मतलब दोनों चारों तरफ से जो है साउथ अफ्रीका से घिरे हुए हैं, उसके अंदर ही आते हैं। तो लेसोथो और एस्वातिनी, एस्वातिनी की पुराना नाम है स्वाजीलैंड, इसकी राजधानी क्या है तो मबाबने। तो लेसोथो एस्वातिनी पूछा जाता है कि निम्न में से कौन से दक्षिण अफ्रीका से घिरे हुए, दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत कौन से देश हैं, तो लेसोथो और एस्वातिनी। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे अफ्रीका से संबंधित कुछ द्वीप हैं, जैसे पूर्व में ये द्वीप बहुत पूछ लिए जाते हैं। पूर्व में कौन कौन सा द्वीप है तो सोकोत्रो है और सिचलिस है। सोकोत्रो है, सोकोत्रो किसके अंतर्गत आता है ये पूछा गया है कई बार कि यमन का द्वीप है ये। सोकोत्रो किसकी टेरिटरी है, यमन की, और ये अफ्रीका के पूर्व में स्थित है, ये छोटा छोटा। फिर आता है दक्षिण पूर्व में क्या क्या है, तो दक्षिण पूर्व में एक मेडागास्कर जो कि सबसे बड़ा द्वीप है यहाँ का।
और पूरे हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है मेडागास्कर। मेडागास्कर की राजधानी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंतानानारियो। अंतानानारियो जो किसकी राजधानी है, इसको जैसे भी प्रोनाउंस किया जाएगा, अंतानानारियो, ये किसकी राजधानी है, मेडागास्कर की। फिर आता है कोमोरोस, ये है मयोती इसकी राजधानी। फिर आता है मॉरिशस, मॉरिशस भी दक्षिण पूर्व में और सबसे ज़्यादा घनत्व वाला यहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है पूरे अफ्रीका में, सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व मॉरिशस में है। राजधानी है पोर्ट लुइस, द्वीपीय देश है, यहाँ पे सब लोग घूमने वगैरह जाते हैं। रीयूनियन द्वीप, ये इसकी राजधानी है, इसकी अपनी एक शहर है, उसकी राजधानी है सेंट डेनिस। रीयूनियन द्वीप की राजधानी सेंट डेनिस। फिर आता है कोमोरोस, कोमोरोस की राजधानी मोरोरी। उसके बाद फिर सेसेल्स आता है, सेसेल्स की राजधानी विक्टोरिया। सेसेल्स काफ़ी पूछा जाता है, राजधानी विक्टोरिया। कोमोरोस की राजधानी मोरोनी है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये सभी जो है इधर साइड वाले द्वीप हो गए। आगे बात करेंगे अगला जो है पश्चिम में कौन कौन से द्वीप हैं। पश्चिम में अभी हमने देखा था गिनी की खाड़ी में साओ टोमे और प्रिंसेप। साओ टोमे और प्रिंसेप की राजधानी क्या है, तो साओ टोमे। फिर एक केप वर्डे द्वीप है पश्चिम में ही, जिसकी राजधानी प्राइया। कनारी द्वीप समूह है, कनारी जलधारा भी कही जाती है, ठंडी जलधारा है कनारी जलधारा, जो जलधाराओं वाले सेक्शन में हम देखेंगे। यहाँ पे एक मेडीरा द्वीप है, मेडीरा जो है शराब यहाँ पे बनाई जाती है। इसके अलावा एक मैपल नाम का पौधा होता है यहाँ पर, जो कि रोने वाला पौधा कहा जाता है। तो पूछा जा सकता है मेडीरा कहाँ पर है, तो ये अटलांटिक महासागर में स्थित है, एक द्वीपीय देश है, अफ्रीका के अंतर्गत आता है। फिर एक अर्सोस द्वीप भी इधर ही है, अफ्रीका के पश्चिम में। आगे बात करेंगे कुछ झीलें। अब झीलों से, नदियों से, इनसे अफ्रीका महाद्वीप में ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे बड़ी जो झील है यहाँ की वो है विक्टोरिया झील, अफ्रीका की सबसे बड़ी झील। अगर विश्व की बात करी, करी जाए तो मीठे पानी की तीसरी सबसे बड़ी झील। और इससे किसे किसे ये सीमा साझा करती है, तो युगांडा, केन्या और तंजानिया से। युगांडा, केन्या और तंजानिया से सीमा साझा करती है। और यहीं से वाइट नील निकलती है, वाइट नाइल जो है रिवर, ये यहीं से निकलती है। और यहाँ से ब्लू नाइल नहीं निकलती, याद रखिएगा, ब्लू नाइल अभी आगे देखेंगे। और ये जो है भ्रंश घाटी में नहीं रहती, इतनी बड़ी झील है और अफ्रीका में बहुत बड़ी भ्रंश घाटी है, आपको पता ही होगा। ये पूर्व साइड में पूरी जो है भ्रंश घाटी और बहुत सारी झीलें इसमें हैं, लेकिन विक्टोरिया झील जो है ये भ्रंश घाटी के अंतर्गत नहीं आती है। फिर आता है टंगनिका झील। टंगनिका झील जो है विश्व की सबसे लंबी झील है, लंबाई में बहुत ज़्यादा है, अभी हम मैप में भी देखेंगे। और ये किससे किससे सीमा साझा करती है, तो कांगो से, तंजानिया से, जाम्बिया से और बुरुंडी से। कांगो, तंजानिया, जाम्बिया, बुरुंडी से सीमा साझा करती है टंगानिका लेक। फिर आती है लेक अल्बर्ट, जो कि युगांडा और कांगो की सीमा पर स्थित है, लेक अल्बर्ट। अगली यहाँ पर रुकुआ झील। रुकुआ झील कहाँ पर है, तो रुकुआ झील है तंजानिया में। रुकुआ झील कहाँ है, तंजानिया में। और इस झील के मुज नामवेले और कोमोलो क्षेत्र में क्या पाया जाता है, तो इस कोमोलो क्षेत्र में कोयला पाया जाता है। मुज नामविले कोमोलो क्षेत्र में क्या पाया जाता है, कोयला। और ये रुकुआ झील का ही क्षेत्र है।
अब यहाँ पे पूछ लिया जाता है कि भ्रंश घाटी की झीलों को उत्तर से दक्षिण अरेंज करिए। तो रूडोल्फ झील हो गई जो कि केन्या में है, अल्बर्ट झील युगांडा केन्या में, फिर एडवर्ड झील जो कि युगांडा केन्या में, कीवू, टंगानिका, न्यासा, ये जो है टंगानिका न्यासा ये भी हम देखेंगे, सभी सभी झीलें यहाँ पर देखेंगे मैप से। लेक मवेरू है कांगो जाम्बिया, जो कि कांगो और जाम्बिया की सीमा पर है। लेक वंगेलू है जो कि जाम्बिया पर है। कुछ चीज़ें इसमें रटनी भी पड़ेंगी जो कि पूछी जाती है एग्जाम में। लेक चिलवा की बात करें तो तंजानिया, मोजाम्बिक और मलावी की सीमा पर है। लेक तुर्काना बहुत पूछी जाती है और लेक ताना। लेक तुर्काना कहाँ है? केन्या में। लेक ताना कहाँ है? इथोपिया में। लेक ताना से ही जो ब्लू नाइल है वो निकलती है, इथोपिया से लेक ताना से ब्लू नाइल निकलती है और विक्टोरिया झील से वाइट नाइल निकलती है। दोनों कहाँ मिलती है? तो खार्तूम शहर में मिलती है। उसके बाद उसका नाम नील नदी हो जाता है। आगे बात करेंगे वोल्टा झील कहाँ है? तो घाना में। वो घाना कहाँ पर है? तो घाना यहाँ पर है। वोल्टा झील कहाँ से निकलती है? वोल्टा झील कहाँ पर स्थित है? घाना में। अब चाड झील, चाड झील बहुत बहुत पूछी जाती है किस किस कौन कौन से देश की सीमा पर है। तो चाड की सीमा पर है नाइजर, कैमरून और नाइजीरिया। नाइजीरिया भी इस पे आता है। चाड झील जो है चाड, नाइजर, कैमरून और नाइजीरिया से सीमा साझा करती है। अब आगे असाल झील जो कि जिबूती में है। असाल झील जो है ये सबसे न्यूनतम बिंदु है अगर झीलों की बात की जाए यहाँ पे अफ्रीका का सबसे न्यूनतम बिंदु कौन सा है? तो असाल झील है जो कि जिबूती में स्थित है। जिबूती किस में आता है? हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आता है और ये भ्रंश घाटी की झील है असाल झील। अब यहाँ पे मैप से भी देख लेते हैं। सबसे पहले लेक तुर्काना आएगी, यह लेक तुर्काना, और इससे ऊपर ही यहाँ पे उत्तर में लेक ताना है जो कि इथोपिया में है। लेक तुर्काना कहाँ पे? केन्या में। फिर आती है यहाँ पर कोयोगी झील, कोयोगू झील आएगी, अल्बर्ट झील आती है, उत्तर से दक्षिण पूछ लिया जाता है इसलिए मैप देख रहे हैं। लेक विक्टोरिया जो कि सबसे बड़ी है जो कि केन्या, तंजानिया, युगांडा की सीमा पर है। फिर कियोगा आती है यहाँ पर, क्यू आती है, फिर टंगानिका लेक आती है, फिर इधर मवेरू लेक है, लेक बेंगावेलू है, इधर मलावी लेक है जो कि मोजाम्बिक और यहाँ पे तंजानिया और मलावी की सीमा पर स्थित है। आगे बात करेंगे लेक करीबा आती है जो कि जाम्बिया और जिम्बाब्वे की सीमा पर स्थित है। आगे यहाँ पे नदियों की बात कर लेते हैं। अब झीलों को देख लिया हमने, झीलें जो है कुछ रटनी भी पड़ेंगी आपको, जितनी भी झीलें यहाँ पर देख लीजिए उसको रटना पड़ेगा। नदियों की बात करें तो सबसे लंबी नदी जो है वो है नील नदी, और वाइट नाइल और ब्लू नाइल से मिलकर बनती है ये। वाइट नाइल निकलती है विक्टोरिया झील से और ब्लू नाइल निकलती है ताना झील से। अब यहाँ पे जो वाइट नाइल है ये इस पर जो युगांडा की राजधानी कंपाला वो स्थित है। तो युगांडा की राजधानी कंपाला किस नदी पर स्थित है? तो वाइट नाइल पर स्थित है, पूछ लिया जाता है अक्सर। और ये जो है इसी पर वाइट नाइल पर एक बांध बना है जिसका नाम है ओवन बांध। ओवन बांध किस नदी पर है? तो वाइट नाइल भी दे दिया, अगर ब्लू नाइल भी दे दिया, नाइल भी दे दिया तो वाइट नाइल पर है। फिर ब्लू नाइल की बात करें तो ताना झील से निकलती है इथोपिया से, और दोनों कहाँ पे मिलती हैं? तो खार्तूम में मिलती है, उत्तरी सूडान में। सूडान में जाकर मिलती है खार्तूम में, और ये दोनों नदी उसके बाद नील नदी इसका नाम पड़ जाता है, जाकर भूमध्य सागर में गिरती है। और ये जो है जो ब्लू नाइल है ये वाली नदी, अभी हमने देखा था व्हाइट नाइल पर ओवन बांध है, लेकिन जो ये ब्लू नाइल है इस पर कौन सा बांध है? तो सोनार बांध है। ब्लू नाइल पर कौन सा बांध है? सोनार पर। और व्हाइट नाइल पर कौन सा बांध है? ओवन बांध। और ये सोनार बांध कहाँ पर है? तो सूडान में ही स्थित है। फिर आता है ये तीनों बांध इंपॉर्टेंट है। एक तो हो गया ओवन जो कि व्हाइट नाइल पर है, फिर हो गया सोनार जो कि ब्लू नाइल पर है, फिर जब ये नील नदी बन जाती है तो इस पर एक बांध है आसवान बांध जो कि मिस्र में स्थित है। आसवान बांध मिस्र में स्थित है। सोनार बांध और सोनार बांध सूडान में है और यहाँ पर ओवन बांध युगांडा में है। अब यहाँ पे देख लेते हैं, इसके मुहाने पर, नील नदी के मुहाने पर एक शहर है, जब ये भूमध्य सागर में गिरती है तो इसका नाम है अलेक्जेंड्रिया शहर। अलेक्जेंड्रिया शहर कहाँ पर है? तो नील नदी के मुहाने पर है। अब ये जो नील नदी है ये डेल्टा का निर्माण करती है, बहुत बड़े डेल्टा का निर्माण करती है, विश्व के second largest, second largest delta का निर्माण करती है। नंबर वन पे हमारा सुंदरबन आता है। आगे बात करेंगे कॉन्गो या जायरे नदी जो है, कॉन्गो जायरे नदी किससे मिलकर बनी है? तो लुआ लाबा और लुआ पुला नदी से। लुआ लाबा और लुआ पुला नदी से मिलकर बनी है। अपोहन की दृष्टि से अगर देखा जाए तो अफ्रीका की सबसे लंबी, सबसे बड़ी नदी है। अपोहन मतलब जितना जल क्षेत्र, जितना आयतन लेकर ये चलती है, बहुत पानी लेकर चलती है और क्षेत्रफल मतलब अपोहन के क्षेत्र की दृष्टि से सबसे बड़ी है। फिर आती है सहायक नदियों की बात करें तो इसकी सहायक नदियाँ हैं कसाई और उबांगी। कसाई और उबांगी, ये नदी जो है कॉन्गो नदी और कसाई नदी, उबांगी नदी, ये सभी कटंगा पठार से निकलती हैं। कटंगा पर्वत जो है वहाँ से निकलती हैं ये नदियाँ। इसकी सहायक नदियाँ भी और ये खुद भी। इसके अलावा ये जो कसाई नदी है हीरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। कसाई नदी जो कि कॉन्गो की सहायक है, ये हीरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। और ये कॉन्गो नदी जो है, ये ये वाली बात कर रहे हैं जो कॉन्गो नदी, ये भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। एकमात्र ऐसी नदी है जो भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। इसके अलावा इंडिया में जो माही नदी है वो कर्क रेखा को दो बार काटती है। माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है, एकमात्र ऐसी नदी है। और ये जो कॉन्गो नदी है ये भूमध्य रेखा को दो बार काटती है, एकमात्र ऐसी नदी है। और एक लिम्पोपो नदी, यही अफ्रीका में, हम साउथ अफ्रीका में भी देखेंगे लिम्पोपो नदी, जो कि मकर रेखा को दो बार काटती है। अब यहाँ पर कॉन्गो नदी पर एक बांध स्थित है जिसका नाम है इंगा बांध। इंगा बांध किस पर स्थित है? कॉन्गो नदी पर। और ये नदी डेल्टा नहीं बनाती है, कॉन्गो नदी जो है डेल्टा नहीं बनाती है। नील नदी डेल्टा बनाती थी, लेकिन कॉन्गो नदी जो है ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। आगे बात करेंगे नेक्स्ट जो है वो है जाम्बेजी नदी। नेक्स्ट जो है वो है जाम्बेजी नदी। और ये जाम्बेजी नदी जो है कटंगा पठार से ही निकलती है। यहाँ पे साउथ में जितनी भी नदियाँ हैं अफ्रीका के, वो लगभग सभी कटंगा पठार से निकलती हैं। और जाकर कहाँ गिरती है? तो मोजाम्बिक चैनल में। मोजाम्बिक चैनल कहाँ है? ये साउथ अफ्रीका हो गया, इधर से निकलती है और इधर मोजाम्बिक चैनल में आके गिरती है। इधर मोजाम्बिक देश है, इधर मेडागास्कर द्वीप है, बीच में जो चैनल है, बीच में जो पानी है उसको क्या कहते हैं? मोजाम्बिक चैनल। तो वहाँ पे जाके गिरती है। और जाम्बेजी नदी पर एक बांध है जिसका नाम है करीबा बांध। बहुत पूछा जाता है मैचिंग में आसवान बांध, आसवान बांध और करीबा बांध। आसवान बांध किस पर है? तो नील नदी पर, और करीबा बांध जाम्बेजी नदी पर।
और ये जो है जाम्बेजी नदी पर एक जलप्रपात है जिसका नाम है विक्टोरिया जलप्रपात। ये विश्व का सबसे चौड़ा जलप्रपात है। ऊंचाई की बात नहीं की जा रही, चौड़ाई की। तो विक्टोरिया जलप्रपात जाम्बेजी नदी पर है और विश्व का सबसे चौड़ा जलप्रपात है। अगली जो नदी है वो है ऑरेंज रिवर और ये कहाँ पर है? ये ड्रेकेंसबर्ग पर्वत से निकलती है, जो कि साउथ अफ्रीका में ड्रेकेंसबर्ग। यहाँ से निकलेगी और कहाँ जाएगी तो ये अटलांटिक महासागर में जाके गिरती है। ऑरेंज नदी अटलांटिक महासागर में गिरती है। अगला है यहाँ पर नाइजर नदी। नाइजर नदी जो है सियरा लियोन से गिनी से होते हुए, ये कौन सा एरिया है? अगर ऐसे अफ्रीका की बात करें तो ये कौन सा एरिया है? तो यहाँ से निकलेगी और सियरा लियोन से गिनी, माली वगैरह होते हुए, नाइजर होते हुए, नाइजीरिया होते हुए गिनी की खाड़ी में आके गिरती है। तो नाइजर नदी सियरा लियोन से निकलकर गिनी की खाड़ी में आकर गिरती है और इस पर जो बांध बना है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन सा बांध है? कैंजी बांध। कैंजी बांध किस नदी पर है? तो नाइजर नदी पर। और इसके डेल्टा में एक, इसका जब जहाँ पे गिरती है वहाँ पे एक पोर्ट है जिसका नाम है पोर्ट हारकोर्ट। पोर्ट हारकोर्ट जो है पेट्रोलियम निर्यातक एक पोर्ट है, बहुत बड़ा पोर्ट है, जो कि कहाँ पर स्थित है? तो नाइजीरिया में ही स्थित है, नाइजीरिया में स्थित है। नेक्स्ट बात करेंगे अगला जो यहाँ पे पर्वतों पठारों की बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो एटलस माउंटेन। एटलस माउंटेन कहाँ है? ये वाला एरिया है एटलस माउंटेन। एटलस माउंटेन कौन कौन से देश में आता है? तो मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया। मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया। माउंट किलीमंजारो कहाँ पर है? यहाँ पे मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया जो है इसको बर्बरी स्टेट कहा जाता है। आईएएस में एक क्वेश्चन पूछा गया था, बर्बरी स्टेट किसको कहते हैं? तो मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया को। और यहाँ पे जो एटलस माउंटेन है इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो टॉबकल, टॉबकल माउंट टॉबकल जो है ये सबसे ऊंची चोटी है एटलस की। फिर आता है माउंट किलीमंजारो जो कि तंजानिया में है, सबसे ऊंचाई पर स्थित है और इस, इतना ऊंचा है ये अफ्रीका में कि ये जो भूमध्य रेखा के आसपास ही स्थित है, यहाँ बहुत गर्मी पड़नी चाहिए, लेकिन किलीमंजारो के ऊपर जो है बर्फ़ पड़ती है। तो ये स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन बन जाता है, ऊंचाई के कारण जो है ये बर्फ़ पड़ती है। ये एक मृत ज्वालामुखी है जो कि अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत है, तंजानिया में स्थित है। अगला माउंटेन है माउंट एल्गन जो कि केन्या और युगांडा की सीमा पर भी है और ये भी एक ज्वालामुखी पर्वत है। माउंट एल्गन कहाँ पर है? केन्या, युगांडा में। कुछ चीज़ें इसमें ऐसे भी पूछ ली जाती है कि अफ्रीका के किस साइड में है, पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, तो इस तरह से भी पता होना चाहिए मैप में कहाँ कौन सी चीज़ है। फिर आता है माउंट कैमरून। माउंट कैमरून जो है कैमरून में स्थित है, एक सक्रिय ज्वालामुखी है माउंट कैमरून। फिर आता है कटंगा पर्वत। कटंगा पर्वत जो है जायरे और जाम्बिया में स्थित है, यहाँ पर स्थित है जायरे और जाम्बिया में। फिर आता है मुचिंगा पर्वत जो कि तंजानिया, जाम्बिया और मलावी में है। मुचिंगा पर्वत कहाँ है? जो कि तंजानिया, जाम्बिया और मलावी में है। फिर आता है लोमा पर्वत गिनी और सियरा लियोन में, गिनी और सियरा लियोन में है यहाँ पर लोमा पर्वत। फिर आता है जॉस पठार जो कि नाइजीरिया में है, जॉस पठार।
फिर टेबल पर्वत दक्षिण अफ्रीका में है, टेबल पर्वत, यहाँ पे एक पठारी एक रूप है ये। नेक्स्ट बात करेंगे अगला, बिंगा पर्वत मोजाम्बिक में है बिंगा पर्वत। फिर आता है ड्रेकेंसबर्ग जो कि दक्षिण अफ्रीका में है। ड्रेकेंसबर्ग जो है ये अवशिष्ट पर्वत है, पूछ लिया जाता है कि किस तरह का पर्वत है ड्रेकेंसबर्ग। यहाँ पर स्थित है ड्रेकेंसबर्ग और ये एक अवशिष्ट पर्वत है। और इससे पहले जो हमने सबसे बड़ा जो पर्वत देखा था यहाँ पे अफ्रीका महाद्वीप का, वो है एटलस माउंटेन। एटलस माउंटेन जो है नवीन पर्वत है, नवीन मोड़दार पर्वत है। फिर कुछ पठार यहाँ पर, अबिशीनिया पठार, अबिशीनिया पठार कहाँ पर है? इथोपिया में। अदामावा पठार कहाँ है? नाइजीरिया और कैमरून में। नाइजीरिया और कैमरून में है अदामावा। और यहाँ पर इथोपिया में कौन सा है? तो अबिशीनिया पठार है। आगे बात करेंगे मरुस्थल की, तो सबसे बड़ा मरुस्थल और विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल यही है, सहारा मरुस्थल। ये पूरा उत्तरी अफ्रीका में फैला हुआ है, रेतीला है ये। इसकी जो रेतीले क्षेत्र को कहा, क्या कहा जाता है? तो अर्घ सहारा। रेतीला भी है, कहीं पथरीला भी है। जो पथरीला क्षेत्र होता है उसको हमदा सहारा कहते हैं और जो रेतीला क्षेत्र होता है उसे अर्घ सहारा कहा जाता है। फिर आता है नूबियन मरुस्थल, जो कि उत्तर पूर्वी सूडान में स्थित है। नूबियन मरुस्थल, ये सहारा का पूर्वी भाग जो होता है उसको नूबियन मरुस्थल कह दिया जाता है। सहारा को अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से भी जाना जाता है। नील नदी और लाल सागर के बीच का ये क्षेत्र होता है नूबियन मरुस्थल। मिस्र में आपने देखा होगा नील नदी बह रही है, इधर सुएज नहर है, इधर लाल सागर है, इधर लाल सागर हो गया, तो इसके बीच वाला जो मरुस्थल है उसको कहते हैं नूबियन मरुस्थल। आगे देखेंगे यहाँ पर नामीब मरुस्थल, ये नामीबिया से दक्षिण अफ्रीका तक फैला हुआ है। दक्षिण में नामीबिया से लेकर दक्षिण अफ्रीका तक फैला हुआ है नामीब मरुस्थल। फिर आता है कालाहारी, जो कि नामीबिया, बोत्सवाना और दक्षिण अफ्रीका तीनों में फैला हुआ है। कालाहारी मरुस्थल जहाँ पे बुशमैन जनजाति पाई जाती है। जनजातियों का सेक्शन अलग एक जनजाति वाले वीडियो में तीन चार दिन पहले किया है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट दी हुई है। कालाहारी मरुस्थल की बात करें तो नामीबिया, बोत्सवाना और दक्षिण अफ्रीका में है। नूबियन मरुस्थल कहाँ है? नूबियन मरुस्थल मिस्र में है। अभी हमने देखा था नूबियन मरुस्थल यही वाला है, उत्तर पूर्वी सूडान और नील नदी और लाल सागर के बीच का ये क्षेत्र है, तो ये मिस्र में भी आता है, मिस्र। आगे बात करेंगे नेक्स्ट जो है वह अन्य प्रमुख बिंदु जो है, घास के मैदान कौन कौन सी यहाँ पर, तो सवाना है। सवाना कैसा घास का मैदान है? तो उष्णकटिबंधीय है, मतलब गर्मी यहाँ पर ज़्यादा होती है। भूमध्य रेखा के आसपास वाला क्षेत्र क्या कहा जाता है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। इधर कर्क रेखा तक, इधर मकर रेखा तक। वेल्ड जो है ये शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है जो कि दक्षिण अफ्रीका में है। ये मैदान पूछे जाते हैं अक्सर मैचिंग में, तो वेल्ड दक्षिण अफ्रीका में है। फिर जो साउथ अफ्रीका है ये सोने के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है और यहाँ का जो जोहान्सबर्ग है इसको सोने की मंडी कहा जाता है। साउथ अफ्रीका का जोहान्सबर्ग सोने की मंडी कहलाता है। घाना के तट को क्या कहा जाता है? गोल्ड कोस्ट। घाना के तट को गोल्ड कोस्ट कहा जाता है। ये भी सोने के लिए काफ़ी फेमस हुआ करता था। फिर किम्बरले खान कहाँ है? किम्बरले खान जो है सोना और हीरा से संबंधित है। दक्षिण अफ्रीका की किम्बरले खान काफ़ी फेमस है। कोयला के लिए प्रसिद्ध जो देश है वो है तंजानिया और दक्षिण अफ्रीका। जो दक्षिण अफ्रीका का नटाल एरिया आगे आगे हम देखेंगे वो अब कोयले के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है।
तांबा और कोबाल्ट जो है ये जायरे का प्रसिद्ध है, तांबा और कोबाल्ट। लौंग द्वीप, लौंग द्वीप या फिर लौंग का उत्पादन यहाँ पे ज़्यादा होता है, इसलिए लौंग द्वीप कह दिया जाता है। पंबा और जंजीबार, पंबा और जंजीबार लौंग इलायची के लिए प्रसिद्ध है। दोनों कहाँ पर हैं? पंबा और जंजीबार, जंजीबार ये पूछा जा चुका है, दोनों तंजानिया में है। आगे यहाँ पे बात करेंगे नेक्स्ट जो है वो है पुराना नाम, कुछ पुराने नाम दिए गए हैं जिनका पूछा जा सकता है कि इनका पुराना नाम क्या है। तो मेडागास्कर, मेडागास्कर ये पुराना नाम था, अब नया नाम क्या है? तो इसका नया नाम है मालागासी। मेडागास्कर पुराना नाम था, नया नाम है मालागासी। बोत्सवाना का पुराना नाम क्या है? तो बेचुआना लैंड। जाम्बिया का पुराना नाम है उत्तरी रोडेशिया, ये पूछा जा चुका है पहले। और जिम्बाब्वे का पुराना नाम है दक्षिणी रोडेशिया। फिर इथोपिया का पुराना नाम है अबिसीनिया। और लुसाका जो कि जिम्बाब्वे जाम्बिया की राजधानी है लुसाका, इसका पुराना नाम लुसाका का क्या था? तो सेलिसबरी, सेलिसबरी लुसाका का पुराना नाम था। और लुसाका अभी क्या है? जाम्बिया की कैपिटल। आगे बात करेंगे नेक्स्ट, स्लेव कोस्ट किसको कहा जाता है? तो स्लेव कोस्ट टोगो, बेनिन और नाइजीरिया को कहते हैं। टोगो, बेनिन और नाइजीरिया, आपने देखा होगा इधर है, इधर वाला एरिया है यहाँ पर स्लेव कोस्ट टोगो, बेनिन और नाइजीरिया, टोगो, बेनिन और नाइजीरिया। फिर आता है अल अजीजिया कहाँ पर है? तो लीबिया में है। ये सबसे गर्म स्थल है अफ्रीका का, सबसे गर्म गर्म जो रिकॉर्ड किया गया है अल अजीजिया में। फिर कॉन्गो नदी जो है ये डेल्टा नहीं बनाती है। ट्रांसवाल और नटाल कोयला खान कहाँ पर है? ट्रांसवाल और नटाल दोनों कोयला की खाने हैं और दोनों कहाँ पर हैं? दक्षिण अफ्रीका में। सोमालिया और पूर्वी इथोपिया के चरवाहे क्या कहे जाते हैं? सोमालिया और पूर्वी अफ्रीका के जो चरवाहे हैं उनको गल्ला कहा जाता है। कागज़ बनाने में एक घास प्रयुक्त होती है जिसका नाम है एस्पेरेटो घास। एस्पेरेटो घास जो है उत्तरी अफ्रीका में काफ़ी पाई जाती है। पूछा जा सकता है कि इसलिए मतलब किसका किस यूज़ में आती है या फिर कहाँ पे पाई जाती है, तो उत्तरी अफ्रीका में पाई जाती है। फिर आता है सर्वाधिक कोको कहाँ पाया जाता है? तो आइवरी कोस्ट में, सर्वाधिक कोको आइवरी कोस्ट में। नाइजर नदी को पाम तेल की नदी भी कहा जाता है। इसके अलावा मिस्र के किसान को फेल्ला कहते हैं, मिस्र के किसान को फेल्ला कहते हैं। अब कर्क रेखा कहाँ कहाँ से होकर जाती है? तो कर्क रेखा देखिए वेस्टर्न सहारा से जाएगी, वेस्टर्न सहारा साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा होती है, वेस्टर्न सहारा, उसके बाद मैरिटोनिया, माली, अल्जीरिया। फिर यहाँ पे जब तक मैप नहीं क्लियर रहेगा तब तक ये याद नहीं होता, कितना भी ट्रिक बना लो। फिर यहाँ पे हो गया वेस्टर्न सहारा, मैरिटोनिया, माली, फिर आता है Algeria, Niger, Libya, Chad, Egypt, बस इतने कंट्रीज से होकर जाती है। और ये ऊपर वाले कंट्रीज याद करने की एक ट्रिक होती है, M A L E, M A L E, male, ये मेल हो गया और इधर वेस्टर्न सहारा से भी जाएगी, तो ये याद रखना है। और इधर माली, मैरिटोनिया, नाइजर और चाड। नेक्स्ट बात करेंगे भूमध्य सागर की, भूमध्य रेखा की। तो भूमध्य रेखा जो है साओ टोमे, साओ टोमे प्रिंसेप, ज़्यादा भूमध्य रेखा ही पूछी जाती है, तो साओ टोमे और प्रिंसेप।
नेक्स्ट यहाँ पे है जो गैबोन, साओ टोमे प्रिंसिप यहाँ पे छोटा सा द्वीप है। फिर आता है गैबोन, ये ग्रीन वाला। फिर आता है Republic of Congo, Republic of Congo, उसके बाद Democratic Republic of Congo, Congo, Democratic Republic of Congo. फिर आता है Uganda, Kenya, Somalia, Uganda, Kenya, Somalia. तो इतने कंट्रीज से होकर जाती है भूमध्य रेखा। मकर रेखा जो है नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका और मोजाम्बिक, नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका और मोजाम्बिक। फिर मेडागास्कर, यहाँ पे मेडागास्कर नहीं लिखा, मेडागास्कर भी होगा, ये अफ्रीका का ही आता है मेडागास्कर। तो इतनी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी, कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा जरूर अच्छे से देख लीजिएगा अपने अपने आपके पास जो मैप होगा उससे भी। वीडियो पसंद आया हो, यूजफुल लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा टेस्ट सीरीज़ वगैरह ज्वाइन करने के लिए जो नंबर दिया है इस पर व्हाट्सअप करके डिटेल्स ले सकते हैं। सभी नोट्स वगैरह भी यहीं पे मिल जाएंगे। Thank you so much watching Breaktime Classes.